नमस्कार दोस्तों, एट क्लास एनसीईआरटी geography का ये दूसरा चैप्टर है। हम लोगों ने नेचुरल रिसोर्सेज में हम लोगों ने पढ़ा था लैंड और दूसरा सॉइल के बारे में पढ़ा था, और ये अब तीसरा क्या है, वाटर के बारे में हम लोग पढ़ेंगे। हम लोग जानते हैं कि अर्थ पे क्या है, जैसे ये अर्थ है, बारीकी से बिल्कुल ध्यान से देखिए, ये अर्थ है तो अर्थ में क्या है, हम लोग ये जानते हैं कि 71% तक क्या है, वाटर बॉडीज है। क्या है, वाटर बॉडीज है। कहने का अर्थ क्या है, 71% तक क्या है, जल है, ठीक है। और 71% तक अगर जल है तो 29% तक क्या है, स्थल है, यानी कि लैंड मास है। लैंड मास कहिए या लैंड, लैंड मास, ठीक है। तो कहने का अर्थ क्या है कि 71% तक सिर्फ पानी है, लेकिन इतना पानी होने के बावजूद भी पानी की समस्या क्यों बनी रहती है। अपने देश, अपने देश में भी देखिए बहुत ऐसा राज्य है जहां पानी की समस्या, भारत में बहुत सारा राज्य है जहां पानी की समस्या बनी हुई रहती है। तो कहने का अर्थ क्या है, देख रहे हैं कि 71% तक बहुत बड़े अमाउंट में जो है वाटर है, लेकिन इस 71% का हम पूरा यूज कर पाते हैं क्या? ये कहने का अर्थ क्या है, ये पूरा पीने योग्य पानी है क्या? नहीं। कहने का अर्थ क्या है कि 71% में भी, 71% में भी क्या है, सबसे ज़्यादा क्या है, ओशियन वाटर है, महासागरों का जल है, जो क्या है, सलाइन वाटर होता है। सलाइन वाटर मतलब नमकीन पानी होता है। नमकीन पानी मतलब नमक का मात्रा उसमें, साल्ट का मात्रा होता है, नमक की मात्रा होती है, नमक की मात्रा, ठीक है, इसलिए उसको सलाइन वाटर कहते हैं। वो पीने योग्य नहीं है। हम लोग क्या पीते हैं, हम लोग जो है ये आपका सलाइन वाटर है, तो हम लोग क्या पीते हैं, फ्रेश वाटर पीते हैं। तो फ्रेश वाटर, शुद्ध जल हम लोग बिल्कुल पीते हैं, फ्रेश वाटर पीते हैं। क्या पीते हैं, तो फ्रेश वाटर पीते हैं। तो फ्रेश वाटर जो है बहुत ही कम है, हम लोगों के पीने योग्य पानी जो है बहुत ही कम है। इसके बारे में इस चैप्टर में हम देखेंगे, तो बारी बारी से आप ध्यान से समझिए, बिल्कुल ध्यान से समझिएगा, कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। अब आगे देखते हैं क्या जल क्या है, एक महत्वपूर्ण नवीकरणीय प्राकृतिक संसाधन है। में हम लोग रिसोर्सेज के बारे में पढ़े थे, तो उसमें पढ़े थे renewable और nonrenewable के बारे में, ठीक है। तो क्या है, जल भी एक क्या है, प्राकृतिक संसाधन है, और वो भी कैसा, तो नवीकरणीय, नवीकरणीय और अनवीकरणीय दो तरह का संसाधन होता है।
थोड़ा सा इसको देख लेते हैं। दो तरह का संसाधन, एक होता है रिन्यूएबल, एक होता है नॉन रिन्यूएबल। रिन्यूएबल यानी कि नवीकरणीय हम संसाधन उसको कहते हैं जो बहुत बड़ी मात्रा में है, ठीक है, बहुत बड़ी मात्रा में, यानी कि हमारे पास क्या है, बहुत ज़्यादा है, बहुत बड़ी मात्रा में है, बड़ी मात्रा में है। और इसको दोबारा बनाने में क्या है, दोबारा प्राप्त करने के लिए समय जो है बहुत कम लगता है। दोबारा बनने में क्या है, टाइम जो है क्या लगता है, बहुत ही कम टाइम, बनने में टाइम बहुत कम लगता है। किसके अपेक्षा, तो नॉन रिन्यूएबल यानी कि अनवीकरणीय रिसोर्सेज से, ठीक है, तो टाइम बहुत कम लगता है, कम लगता है। तो ये समझ गए। और यानी कि अनवीकरणीय में क्या होता है, वो बहुत कम मात्रा में है, यानी कि अनवीकरणीय किसको कहेंगे, अनवीकरणीय, अनवीकरणीय यानी कि ये क्या हो गया, ये हो गया रिन्यूएबल, ये नॉन रिन्यूएबल। तो अनवीकरणीय में क्या होता है कि बहुत, ये क्या है, कम मात्रा में, इससे क्या है, कम मात्रा में है, कम मात्रा में, और प्राप्त करने में क्या है, दोबारा तो बनता है, दोबारा बनने में, बनने में क्या होता है, बहुत समय लगता है, बहुत ज़्यादा समय लिख देते हैं, ज़्यादा टाइम क्या है, टाइम लगता है। तो आप ये समझे होंगे। तो कहने का अर्थ क्या है कि क्या है आपका जल एक नवीकरणीय प्राकृतिक संसाधन है। भूपृष्ठ का तीन चौथाई भाग जल से ढका है। हम लोगों ने देखे कि कितना ढका हुआ है, तो तीन चौथाई भाग जो है जल से ढका हुआ है। फिर देखिए, water is vital renewable natural resources, क्या है, एक महत्वपूर्ण यानी कि vital renewable natural resources. Fourth of the earth surface is cover with water, क्या है, तीन चौथाई यानी कि भूपृष्ठ का तीन चौथाई क्या है, तीन चौथाई भाग क्या है, जल से ढका हुआ है। हम लोगों ने देखा कितना परसेंट जल है, तो 71% तक जल है और 29% तक क्या है, स्थल है। तो इसको आप देखें। फिर देखिए क्या, महासागर पृथ्वी की सतह के दो तिहाई भाग को ढके हुए हैं। सिर्फ क्या है, ओशियन जो है सिर्फ दो तिहाई तो सिर्फ ओशियन से ढका हुआ है और विविध प्रकार के पेड़ पौधे और जंतुओं को मदद करते हैं, ठीक है। महासागरों का जल लवणीय होता है यानी कि स्लाइन वाटर होता है। लवणीय मतलब स्लाइन वाटर।
होता है और मानवीय उप, उपभोग के लिए उपयुक्त नहीं है। अलवण जल सिर्फ क्या है, तो ये 2.7% है, लगभग 3% क्या है आपका, क्या है अलवणीय जल, यानी कि फ्रेश वाटर कितना है, 3% तक आपका फ्रेश वाटर है। तो कितना कम है फ्रेश वाटर, वो भी देखिए और ज़्यादा कम हो जाएगा, कारण कि बहुत सारा और स्रोत भी इसका है फ्रेश वाटर का, ठीक है। तो है कितना, तो अमाउंट देख रहे हैं 2.7% सिर्फ है। तो कहने के लिए ये है कि पानी तो बहुत है, लेकिन यूज करने के लिए पानी जो है बहुत ही कम है। इसको आगे देखिए, oceans cover two thirds of the earth surface and support a rich variety of plant and animal life. क्या है, विविध प्रकार के पौधे और जंतुओं को क्या है, ये ओशियन क्या करता है, मदद करता है, ठीक है। और देखिए, the ocean water is however saline and not fit for human consumption. कहने का अर्थ क्या है कि ओशियन वाटर क्या है, इन ओशियन वाटर क्या है, सलाइन वाटर है, यानी कि नमकीन पानी है, और क्या है इंसान के लिए, इंसान के उपभोग के लिए क्या है, उपयुक्त नहीं है, ठीक है। Fresh water account for only about 2.7%, तो कितना है, सिर्फ 2.7% जो है फ्रेश वाटर है। देख रहे हैं कि पानी का कितना किल्लत है, बहुत ही किल्लत है। इसका लगभग 70% भाग बर्फ की चादरों, और देखिए 2.7%, इसको अप्रोक्स अगर हम 3% मान ले तो 3% में देख रहे हैं इसका 70% तक, अगर 2.7% में भी क्या है 70% तक कहाँ कहाँ है, देख लीजिए, बर्फ की चादरों और हिमानियों के रूप में अंटार्कटिका, ग्रीनलैंड और पर्वतीय प्रदेशों में पाया जाता है। कहने का अर्थ क्या है, यहाँ पे देखिए 2.2.7% में भी क्या है, कितना परसेंट, 70% तक क्या है, पानी कहाँ है, बर्फ की चादरों, ठीक है, आइस शीट में, आइस शीट में है, आइस शीट के रूप में, और कितना है फिर जो है हिमानियों यानी कि ग्लेशियर, ग्लेशियर में भी देखिएगा ग्लेशियर, और तीसरा क्या है, देखिए तीसरा है अंटार्कटिका। इसी रूप में क्या है, कहाँ कहाँ है, एक तो है अंटार्कटिका में है, दूसरा क्या है ग्रीनलैंड में है, और तीसरा क्या है पर्वतीय यानी कि माउंटेन रीजन में, माउंटेन रीजन में है। तो समझ गए कि 2.7% यानी कि 2.7% में भी 70% आइस शीट में पानी क्या है, 70% तक पानी आपको 2 पॉइंट यानी कि 3% में ही मानते हैं, तो आइस शीट में है, ग्लेशियर में है, और इसी रूप में कहाँ कहाँ है, तो एक तो अंटार्कटिका में है, ग्रीनलैंड में है, और क्या है, माउंटेन रीजन में है। कहने का अर्थ क्या है, 70% तक निकल गया तो आपको 30% तक यानी कि 2.7% में आपको 30% तक पानी बचा। वो भी देखिए, nearly seven percent sorry nearly seventy percent of this occurs as ice sheet. देख लीजिए किस रूप में है, आइस शीट के रूप में, एंड ग्लेशियर्स क्या है, यही हिमानी, इसको कहते हैं glacier in Antarctica, Greenland and mountain region. तो ग्लेशियर के रूप में कहाँ कहाँ है, अंटार्कटिका में है, ग्रीनलैंड में है, और माउंटेन रीजन जहाँ पे पर्वतीय प्रदेश है वहां पे है। फिर आगे देख सके अपनी स्थिति के कारण ये मनुष्य की पहुंच के बाहर है। केवल एक प्रतिशत अलवण जल, कहने का अर्थ क्या है, वन परसेंट तक सिर्फ फ्रेश वाटर क्या है, फ्रेश वाटर उपलब्ध है। वन परसेंट तक सिर्फ फ्रेश वाटर उपलब्ध है। देख रहे हैं वहां तो 2.7 परसेंट है, तीन परसेंट मानते हैं तो तीन परसेंट में एक परसेंट ही जल जो है वो क्या है, अलवण जल उपलब्ध है और वह मानव उपभोग के लिए उपयुक्त है। ठीक है, तो फ्रेश वाटर, आपको फ्रेश वाटर है कहाँ कहाँ इसको देखते हैं, यानी कि ये तो अलवणीय जल जिसको कहते हैं, जिसमें लवण की मात्रा नहीं है, लवण मतलब नमक की मात्रा नहीं है, साल्ट की मात्रा नहीं है, वो जो है कहाँ है, भौम जल यानी कि ग्राउंड वाटर जो है उसमें है, तो इसको ग्राउंड वाटर, ग्राउंड वाटर के रूप में है। और क्या है, और नदियों के रूप में, यह जल क्या है, नदियों के रूप में, नदियों मतलब रिवर्स के रूप में है। ठीक है, तीसरा क्या है, और पृष्ठीय जल के रूप में। तो पृष्ठीय हम क्या कहते हैं, यानी कि सरफेस, पृष्ठीय जल हम किसको कहेंगे, ये अर्थ सरफेस है, अर्थ सरफेस पर मान लेते हैं कि जो भी जल पाया जाता है उसको पृष्ठ, अर्थ सरफेस को क्या कहते हैं, ये पृष्ठ है। ठीक है, तो आपको झीलों के रूप में, इसके अलावे जो है तालाब देखते हैं, इस सब के रूप में, छोटा छोटा जलाशय है उसके रूप में क्या है, यहाँ पे आपको इसको पृष्ठीय जल के रूप में भी पाया जाता है। ठीक है, तथा वायुमंडल में जलवाष्प के रूप में। अब देखिए वायुमंडल में देखते हैं, यानी कि आप जलवाष्प जो देखते हैं, वेपर जो देखते हैं उसके रूप में पाया जाता है और वेपर के रूप में पाया जाता है, ठीक है। अब देखिए कहने का अर्थ क्या है, ये पानी आप तो बहुत ही कम है, वो पानी हम लोग क्या कर रहे हैं कि बहुत ही हमको बचा के चलना पड़ेगा ताकि आने वाले समय में दिक्कत का सामना न करना पड़े, ठीक है। अब इसको भी their location they are in a sable only one percent fresh water. देखिए क्या है, ओनली, ओनली वन परसेंट, मतलब क्या है, एक परसेंट तक fresh water is available and fit for human use. इंसान के यूज के लिए कितना है, एक परसेंट सिर्फ पानी है। It is found as ground water, क्या है, ग्राउंड वाटर के रूप में है। एज सरफेस वाटर, यही सरफेस वाटर मतलब पृष्ठीय जल के रूप में, पृष्ठीय जल के रूप में surface water, in rivers, lake, as vapour in the atmosphere. तो इसको सरफेस वाटर कहते हैं। क्यों, देखिए जैसे मान लेते हैं सरफेस पे ही ये सब है, ये सरफेस हुआ, यहाँ पे मान लेते हैं यहाँ क्या है, वाटर बॉडीज है ये सब, ठीक है, मान लेते हैं इसको वाटर बॉडी। तो क्या होता है, सनलाइट यहाँ पे, सूर्य का प्रकाश यहाँ पे, ये सन है, सन का प्रकाश यहाँ पे पड़ा, ठीक है, सन का प्रकाश जैसे पड़ा ये गर्म होता है, गर्म यानी कि गर्म होने के बाद इवेपोरेशन प्रोसेस होता है, ई वेपो, इवेपोरेशन, इवेपोरेशन का प्रोसेस होता है, क्रिया होता है, इसको बाष्पीकरण कहते हैं। फिर यही क्या होता है, इवेपोरेशन होने के बाद में क्या होता है, धीरे धीरे आप कंडेंसेशन ये सब नहीं जाएंगे, बादल बनता है, डायरेक्ट बताते हैं, क्लाउड्स बनता है। क्या बनता है, क्लाउड्स बनता है। और क्लाउड्स बन के क्या होता है, फिर जो है ये यानी कि वर्षा के रूप में रेनफॉल जो है होता है, वर्षा के रूप में नीचे गिरता है। और फिर जो है यही प्रोसेस होते रहता है, जिसको हम क्या कहते हैं, ये फिर बना, फिर ये पानी सन का लाइट इस पर पड़ा, इवेपोरेशन का प्रोसेस हुआ, फिर क्लाउड बना, क्लाउड से क्या होता है, फिर जो है बारिश हुआ। तो इसको हम क्या कहते हैं, यानी कि इसको वाटर साइकिल कहते हैं। इसको क्या कहते हैं, water cycle, C Y C L E, इसको क्या कहते हैं, वाटर साइकिल कहते हैं। तो आपको समझ में आया होगा वाटर साइकिल क्या है। तो कहने का अर्थ क्या है कि कितना कम पानी है। देखिए तो ये सब जो है यानी कि सरफेस वाटर के रूप में क्या क्या, क्या है, रिवर है, ये भी सरफेस पे रिवर है ना, नदी, लेक्स है और वे, वाटर वेपर है, ठीक है, एटमॉस्फेयर में। फिर तो आता है तो आ, क्या कहते हैं, सरफेस वा-, ये, ये सब क्या है, सरफेस वाटर के रूप में है, पृष्ठीय जल के रूप में है।
ठीक है, अब देखिए, इसलिए अलवणीय जल पृथ्वी का सबसे मूल्यवान, इसको कहिए, इसलिए अलवणीय जल यानी कि फ्रेश वाटर पृथ्वी का सबसे अधिक मूल्यवान पदार्थ है। ठीक है, पृथ्वी औसतन एक भारतीय नागरिक प्रतिदिन 135 लीटर जल, जल का मतलब उपयोग करता है। ठीक है, ये थोड़ा मिस हो गया है। 135 लीटर जल का उपयोग क्या करता है, इंसान के द्वारा होता है, और इस जल को ना बढ़ाया जा सकता है और ना घटाया जा सकता है। वो जल तो फिक्स है, ठीक है, भले उसका अमाउंट कहीं पे बढ़ जाएगा, कहीं पे घट जाएगा, ठीक है, कहीं पे उसका अमाउंट बढ़ भी सकता है, कहीं पे उसका अमाउंट घट सकता है। मानते हैं हो सकता है कि इस तालाब, मान लेते हैं कि कोई तालाब है, इवेपोरेशन का प्रोसेस हुआ, फिर जो है बादल बनने के बाद में हो सकता है ये बादल दूसरे जगह जाके बरस जाए जहाँ पे बड़ी झील है, ठीक है, तो इसका पानी बढ़ जाएगा। तो कहने का अर्थ क्या है, इसको देख लीजिए, इसका पानी क्या है, बढ़ जाएगा। तो इस तरह क्या होता है कि पानी मतलब बिल्कुल फिक्स है, ना उसको बढ़ाया जा सकता है ना घटाया जा सकता है। और एक इंसान के द्वारा, एक भारतीय इंसान के द्वारा 135 लीटर प्रतिदिन पानी यूज में लाते हैं हम लोग। ठीक है, देखिए, fresh water is therefore the most precious substance on earth. ठीक है, water can neither be added nor subtracted from the earth. क्या है, फ्रेश वाटर इज देयरफॉर, क्या है फ्रेश वाटर, फ्रेश वाटर क्या है, the most precious substances on the earth. पृथ्वी का सबसे मूल्यवान अगर मूल्यवान पदार्थ है तो क्या है, फ्रेश वाटर धरती का, अर्थ का सबसे मूल्यवान पदार्थ है। ठीक है, तो कहने का अर्थ है water can neither be added, हम क्या कर सकते हैं, न वाटर को बढ़ा सकते हैं और nor subtracted from the earth, और नहीं धरती पर हम उसको घटा सकते हैं, उसका अमाउंट जो है फिक्स है। ठीक है, इस पे मनुष्य जल की कुल मात्रा का उपयोग न केवल पीने में और न ही सिर्फ धुलाई करने में करता है, इसके अलावे भी करता है। मतलब मनुष्य जो है फ्रेश वाटर का यूज सिर्फ पीने और कपड़ा धुलाई में ही नहीं करता है, उत्पादन प्रक्रिया में भी करता है। जल कृषि के लिए, उद्योग तथा बांधों के जलाशयों के माध्यम से विद्युत उत्पादन करने में भी प्रयोग किया जाता है। तो जल देख रहे हैं कि हर जगह जल का उपयोग आपको पीने के लिए, जल का उपयोग कपड़ा धोने के लिए भी होता है, लेकिन इसके अलावे भी उत्पादन प्रक्रिया में भी और कृषि तथा उद्योगों में बांधों के जलाशयों के माध्यम किए।
Humans use huge amount of water not only for drinking and washing. देखिए नहीं केवल पीने में और नहीं धुलाई में, ठीक है, but also in the process of production, और प्रोडक्शन में भी क्या करता है, उपयोग करता है। वाटर फॉर एग्रीकल्चर, वाटर किस चीज में, एग्रीकल्चर, इंडस्ट्रीज में, जनरेटिंग इलेक्ट्रिसिटी, और इलेक्ट्रिसिटी जनरेट करने में। पैंतीस लीटर जो रोज हम लोग खर्च करते हैं पानी, वो कहाँ कहाँ करते हैं उसको देखिए। पीने के लिए हम तीन लीटर और खाना बनाने के लिए चार लीटर, फिर खाना बनाने के बाद नहाने के लिए बीस लीटर, शौचालय फ्लशिंग के लिए चालीस लीटर, वस्त्र धोने के लिए फिर चालीस लीटर, बर्तन धोने के लिए बीस लीटर और बागवानी करने के लिए तेईस लीटर। टोटल क्या हुआ, ऐड करिएगा तो एक सौ पैंतीस लीटर अप्रोक्स हम लोग पानी खर्च करते हैं। हमको तो लगता है इससे ज़्यादा खर्च हम लोग करते हैं, ठीक है। तो देखिए जल उपलब्धता की समस्या है, ठीक है, प्रॉब्लम्स ऑफ वाटर अवेलेबिलिटी। विश्व के कई प्रदेशों में, कई देशों में जो है आज जल की समस्या झेल रहा है, पानी अवेलेबल नहीं है, ठीक है। तो उसको हम देखेंगे, विश्व के कई प्रदेशों में जल की कमी है, सही बात है। अधिकांश अफ्रीका, देखिए कहाँ कहाँ कमी है, अफ्रीका, पश्चिमी एशिया, पश्चिमी एशिया में भी जाइएगा तो आपको जल की कमी देखने को मिलेगा। दक्षिणी एशिया, पश्चिमी संयुक्त राज्य अमेरिका के भाग में, ठीक है, पूर्णतः निर्भर है किस चीज पे, यानी कि मतलब जल का कमी यहाँ पे है। उत्तर पश्चिमी मैक्सिको, दक्षिण अमेरिका के भाग और संपूर्ण ऑस्ट्रेलिया अलवणीय जल की आपूर्ति की कमी का सामना कर रहा है। तो कहने का अर्थ क्या है, ये जितना भी आप देखे हैं, कंट्री देखे हैं, और ये आप जितना मतलब, अ, ऑस्ट्रेलिया क्या है कॉन्टिनेंट आप देख रहे हैं, जल तो बहुत ज़्यादा है, कारण कि आप ऑस्ट्रेलिया को देखिएगा तो चारों तरफ से जो है जल ही जल है, लेकिन कैसा जल है तो स्लाइन वाटर है। क्या है, स्लाइन वाटर है। फ्रेश वाटर का समस्या ये सब कोई झेल रहा है, ठीक है। और लवणीय जल तो चाहिए हमको पीने के लिए, लवणीय जल तो हम पी नहीं पाएंगे। फिर देखते हैं Asia, part of western USA, north west Mexico, part of South America and entire Australia are facing shortage in fresh water supply. तो देख रहे हैं कि क्या है, ये सब जो है बहुत ही फ्रेश वाटर का शॉर्टेज है यहाँ पे। वे देश ऐसे जलवायु प्रदेशों में स्थित है जहां अक्सर क्या होता है, सूखा पड़ता है, ठीक है। Countries located in climatic zones most susceptible to drought. Drought मतलब क्या होता है, सूखा। Droughts face.
Great problems of water scarcity. कहने का अर्थ क्या है? Countries located in climatic zone most susceptible to droughts face great problems of water scarcity. तो कहने का अर्थ क्या है कि ये ऐसा देश है जहां सूखे का सामना करना पड़ता है। अब देखिए ये सब तो देख लिए, लेकिन आप कंजर्व करने के लिए यानी कि वाटर को हम संरक्षित कैसे करेंगे, जल संसाधनों का संरक्षण तो बहुत जरूरी है, कारण कि ऐसे ही पूरा वर्ल्ड में जो है समस्या बना हुआ है जल का। जल का बहुत ज़्यादा समस्या जो है विश्व के बहुत सारे प्रांत है, बहुत सारे कंट्री है जहाँ पे जल की समस्या है। आज विश्व में शुद्ध तथा पर्याप्त जल स्रोतों तक पहुंचना यानी पहुंचना एक बड़ी समस्या बन गई है। देख रहे हैं ना, इस क्षीण हो, होते संसाधन के संरक्षण के लिए कदम उठाने चाहिए। ठीक है, यद्यपि जल एक नवीकरणीय संसाधन है तथा तथा तथापि इसका अति उपयोग और प्रदूषण इसे उपयोग के लिए अनुपयुक्त बना देता है। देखिए ये क्या है, नवीकरणीय है, फिर से बन जाएगा, बहुत कम समय लगता है, फिर से जो है आप देख रहे हैं वाटर साइकिल में भी देखे हैं जल जो है कैसे नाचते रहता है। ठीक है, यानी कि अर्थ से एटमॉस्फेयर और इसी, इसी के बीच में कैसे घूमते रहता है। लेकिन क्या है, हम लोग क्या करते हैं, इतना प्रदूषण करते हैं, इतना ना कचरा जो है उसमें फेंकते हैं कि क्या है, इसमें प्रदूषण बिल्कुल प्रदूषित हो गया है, पीने योग्य पानी बहुत ही कम बचा है। Access to clean and adequate water source sources is a major problem facing the world today. आज क्या है, विश्व में शुद्ध पानी पर्याप्त जल स्रोतों तक पहुंचना आज बहुत ही समस्या बना हुआ है। ठीक है, steps have to the to be taken to conserve this dwindling, ठीक है, ड्विंडलिंग रिसोर्सेज। कहने का अर्थ क्या है कि इस क्षीण होते संसाधन के संरक्षण के लिए क्या करना चाहिए, हमको कदम उठाना चाहिए कि नहीं? बिल्कुल उठाना चाहिए। Even though water is a renewable resources, क्या है, जल एक रिन्यूएबल रिसोर्सेज है, यानी कि नवीकरणीय संसाधन है। इट्स ओवर यूज, ये अलग use and pollution make it unfit for use. देखिए नवीकरणीय संसाधन होने के बावजूद भी प्रॉब्लम जो है, इतना ना इसका यूज कर रहे हैं अनुपयुक्त रूप से, इसका इतना यूज करते हैं, ओवर यूज कर रहे हैं कि ये बिल्कुल क्या है, अनुपयुक्त बना हुआ है, इसका बहुत ज्यादा अति उपयोग हम लोग इसका कर रहे हैं। जल संग्रहण पृष्ठीय प्रवाह को बचाने की दूसरी विधि है। ठीक है, क्या है? जल संग्रहण पृष्ठीय प्रवाह को बचाने की दूसरी विधि है। देखते हैं, जल का उपयोग खेतों की सिंचाई के लिए किया जाता है। हम लोग देखे थे कि जल को कैसे बचा सकते हैं, पिछली कक्षा में देखे थे मल्चिंग, ये सब देखे थे, मल्चिंग देखे थे। जल रिसाव को कम करने के लिए नहरों को ठीक से पक्का करना चाहिए। अब देखिए कैसे ठीक कर सकते हैं, जल को बचा सकते हैं कि नहर सब है तो उसको अच्छा से जो है पक्का करना चाहिए, ठीक है, ठीक से पक्का करना चाहिए। काम जो है ना आधा अधूरा लोग करता है, नहर से पता चलता है पानी जो है दूसरे जगह चला गया। रिसाव सिंचाई करना अधिक प्रभावी विधि है, ठीक है। वाष्पीकरण की अधिक दर वाले शुष्क प्रदेशों में जहां ड्राई रीजन है उसमें क्या है, ड्रिप अथवा टपकन, ड्रिप इरिगेशन होता है और टपकन विधि द्वारा उपयोगी होती है। टपकन विधि मतलब ये धीरे धीरे पानी क्या है टप टप करके गिरता है, ठीक है। जहाँ पे पौधा लगा रहता है वहां जितना उसको आवश्यकता हुआ उसके हिसाब से पानी उसको मिला। और ये स्प्रिंकल लगा के भी आप कर सकते हैं, ठीक है, ड्रिप अथवा टपकन उपयोग द्वारा, ठीक है। संरक्षण की इन विधियों को अपनाकर बहुमूल्य जल संसाधनों को संरक्षित किया जा सकता है। आप जो है ये सब कदम जब उठाइएगा तो जल को संरक्षित।